दोस्तों, आज आपको बताते हैं मोदी सरकार की एक ऐसी योजना जो आपको बना देगी डेयरी बिजनेसमैन। इस स्कीम की खास बात यह है कि जितना पैसा डेयरी उद्योग शुरू करने में लगेगा उसका 90% आपको लोन मिलेगा और आपको सिर्फ 10% पैसा ही अपनी जेब से खर्च करना होगा। अत्याधुनिक डेयरी यूनिट लगाने के लिए 25 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। और इस योजना का फायदा आप कैसे उठा सकते हैं, आवेदन करने का तरीका क्या है, ब्याज कितना लगेगा, कैसे 35 लाख लोगों को इस योजना से फायदा मिलेगा, क्या आप उन 35 लाख में आएंगे, इस योजना का ए टू जेड आपको बताएंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कुमार पवन और आप देख रहे हैं फ्रीडम फार्मिंग हिंदी चैनल। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये स्कीम है क्या। केंद्र सरकार ने एनिमल हस्बेंड्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की घोषणा की है और केंद्र सरकार ने 15,000 करोड़ रुपए के पशुपालन बुनियादी ढांचा विकास फंड की स्थापना को मंजूरी दे दी है। दोस्तों, इस योजना का मकसद डेयरी, मांस प्रसंस्करण और पशु चारा संयंत्र में निजी कारोबारियों और एमएसएमई के निवेश को प्रोत्साहित करना है। केंद्र सरकार की इस पहल से 35 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा, ऐसी उम्मीद जताई गई है। आत्मनिर्भर भारत अभियान प्रोत्साहन पैकेज के तहत युवाओं, गरीब और किसानों को आय दुगुनी करने के लिए केंद्र सरकार ने यह कदम उठाया है। तो सरकार चाहती है कि किसानों की आय दोगुनी हो। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि इस योजना के लिए कौन आवेदन कर सकता है, आप क्या इसके लिए एलिजिबल हैं और कितना लोन आपको मिलेगा, उसके ब्याज दर क्या होगी। AHIDF योजना के तहत किसान उत्पादक संगठन यानी कि FPO, MSME, section 8 के तहत आने वाली कंपनियां, निजी कंपनियां और निजी उद्यमी आवेदन कर सकते हैं। जितना पैसा डेयरी प्रोजेक्ट पर खर्च होगा उसका 90% पैसा आपको बैंक से लोन मिलेगा। आपको सिर्फ 10% पैसा ही खर्च करना है। मान लीजिए आपका डेयरी प्रोजेक्ट 10 लाख रुपए का है तो आपको 9 लाख रुपए बैंक से मिलेंगे और आपको सिर्फ 1 लाख रुपए खर्च करना है। और इस लोन पर आपको सिर्फ 3% ब्याज देना होगा। मूल कर्ज 2 साल में चुकाना होगा, जबकि लोन का पुनर्भरण है वो 6 साल में आप कर सकते हैं, यानी कि लंबा चौड़ा पीरियड आपके पास रहेगा इस लोन को चुकाने के लिए। इसका मतलब यह है कि आप 2 साल में लोन चुकाकर इसे 6 साल तक फिर से मंजूर करवा सकते हैं। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में अधिकतम 25 लाख रुपए का लोन आपको मिल सकता है। दोस्तों, केंद्र सरकार ने 750 करोड़ रुपए के क्रेडिट गारंटी फंड की स्थापना की है। इसका प्रबंधन नाबार्ड कर रहा है। दोस्तों, क्रेडिट गारंटी केवल उन मंजूर परियोजनाओं के लिए दी जाएगी जो एमएसएमई के तहत परिभाषित होंगी। कर्जदार को क्रेडिट सुविधा पर 25 प्रतिशत तक कवरेज गारंटी दी जाएगी, जो कि एक अच्छी पहल है सरकार की तरफ से। आप इसका फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, अब आपको बताते हैं इस योजना में कौन सी यूनिट लगाने के लिए आपको लोन मिलेगा। केंद्र सरकार कई यूनिट्स पर लोन दे रही है और ये यूनिट लगाने के बाद आपकी डेयरी लघु उद्योग बन जाएगी, यानी कि आप एमएसएमई की कैटेगरी में आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि मिल्क पाउडर निर्माण यूनिट के लिए आपको लोन मिलेगा, यानी कि आप दूध से मिल्क पाउडर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको लोन मिलेगा। आइसक्रीम बनाने के लिए भी आपको यूनिट लगाने के लिए लोन मिलेगा। आप अपने दूध से आइसक्रीम बनाकर बेच सकते हैं, इसके लिए भी आपको लोन मिलेगा। Ultra high temperature UHT tetra packaging सुविधाओं के साथ दूध प्रोसेसिंग यूनिट है, मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट है, उसके लिए आपको लोन मिलेगा। यानी कि आप ultra high temperature tetra packaging सुविधा के साथ मिल्क प्रोसेसिंग यूनिट भी लगा सकते हैं, इसके लिए आपको लोन मिलेगा। 90 प्रतिशत तक इसकी लागत का लोन आपको मिलेगा। आपको सिर्फ 10 प्रतिशत पैसा अपनी जेब से लगाना होगा। फ्लेवर्ड मिल्क निर्माण यूनिट, इसके लिए भी आपको पैसा मिलेगा, लोन मिलेगा। मट्ठा पाउडर निर्माण यूनिट, इसके लिए भी आपको लोन मिल सकता है। और कई प्रकार के जो मीट प्रोसेसिंग यूनिट है उसके लिए भी सरकार आर्थिक तौर पर आपको मदद देगी। अगर आप अपने दूध से पनीर बनाना चाहते हैं तो पनीर निर्माण यूनिट के लिए भी आपको लोन मिलेगा। दोस्तों, ये तो बात हुई कि किन किन प्रोजेक्ट के लिए आपको लोन मिलेगा। अब आपको बताते हैं कि आवेदन करने की प्रक्रिया क्या है। Animal husbandry infrastructure development fund यानी कि AHIDF के तहत डेयरी उद्योग के लिए लोन मिलता है और उसके लिए सबसे पहले उद्यमी मित्र पोर्टल है, उस पर आपको जाना होगा। उद्यमी मित्रा पोर्टल पर आपको जाकर वहां पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसकी वेबसाइट आपको बताते हैं, उद्यमी मित्रा डॉट इन ये वेबसाइट है, इस पर जाकर आप रजिस्ट्रेशन करवाएं। सबसे पहले ये पहला चरण है। रजिस्ट्रेशन के बाद बाकी की आवेदन प्रक्रिया आप शुरू कर सकते हैं। जब आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो आपके लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू करने का पेज है वो खुल जाता है और यहाँ पर आपको लोन के लिए अप्लाई करना होगा और इससे आपको लोन मिलेगा। जब आप आवेदन कर देते हैं तो इसके बाद पशुपालन विभाग आपके एप्लीकेशन की छानबीन करेगा और पशुपालन विभाग से मंजूरी मिलने के बाद बैंक है उसके पास आपकी एप्लीकेशन जाएगी और उसके बाद बैंक आपके लोन को मंजूरी देगा। पशुपालन अवसंरचना विकास निधि योजना का मकसद क्या है? इस योजना का मकसद देश में बढ़ रहे कुपोषण को खत्म करना है, पशुपालकों के लिए सस्ते रेट पर चारा की व्यवस्था करवाना है और पशुपालकों को डेयरी उद्योग में उचित मूल्य उपलब्ध करवाना है और साथ ही उनको उद्यमी बनाना एक मकसद है। दोस्तों, भारत में डेयरी उत्पादों का अंतिम मूल्य की लगभग 50 से 60 प्रतिशत राशि यानी कि पैसा ही किसानों के पास आता है। इस योजना से डेयरी क्षेत्र का विस्तार होगा, इससे किसानों की आय बढ़ेगी, एएचआईडीएफ में निवेश प्रोत्साहन से न सिर्फ सात गुना निजी निवेश का लाभ होगा, बल्कि ये किसानों को भी प्रोत्साहित करेगा निवेश बढ़ाने के लिए, ताकि डेयरी उत्पादन बढ़ सके और उनकी आय में बढ़ोतरी हो। एएचआईडीएफ की इस परियोजना से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर 35 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा, ये दावा किया गया है। साथ ही डेयरी और पशु चारा जो यूनिट है उसमें निजी कारोबारियों और एमएसएमई के निवेश को भी प्रोत्साहन मिलेगा, ऐसा अनुमान है। तो दोस्तों, ये जो सरकार की नई स्कीम है ये आपके लिए एक नया मौका है। आप बिजनेसमैन बन सकते हैं, डेयरी के कामयाब बिजनेसमैन बन सकते हैं। आप इस योजना का लाभ उठाकर अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं और उसके लिए आपको 90% लोन मिलेगा, जो कि बहुत बड़ी राशि है। अगर आपका प्रोजेक्ट 20 लाख का है तो आपको 18 लाख रुपए लोन मिल जाएगा। आपको सिर्फ 2 लाख रुपए लगाकर एक बड़ा बिजनेस आप शुरू कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा है और इसका फ्यूचर भी बहुत ब्राइट है। तो दोस्तों, ऐसे ही आइडियाज़ को जानने के लिए आप फ्रीडम फार्मिंग हिंदी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नई नई टेक्निक सीखने के लिए, खेती के नए नए तरीके सीखने के लिए, बिजनेस के तरीके सीखने के लिए, बिजनेस को जानने के लिए और पर्सनल फाइनेंस को कैसे आप ज़्यादा बेहतर तरीके से यूज़ करें, उसको अपने पैसे को कैसे ज़्यादा बढ़ा सकते हैं अच्छे तरीके से, उसको अगर आपको जानना है तो आप फ्रीडम ऐप डाउनलोड कर लीजिए। फ्रीडम ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करना है और फ्रीडम ऐप आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।